तो HINDI ki bindi channel में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए MP assistant professor Hindi के कट ऑफ पे हम चर्चा करेंगे। तो देखिए, आप सभी जो है कमेंट कर रहे थे कि अब जो है आंसर की आने के बाद इसके कट ऑफ पे बात की जाए कि इसका कट ऑफ क्या हो सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि एक पोल लिया गया था ग्रुप में और ये टेलीग्राम ग्रुप में पोल लिया गया था जिस पर आ, क्या रहा है पहले हम इस पे बात कर लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं कि देखिए 25% लोगों ने 115 से 120 के बीच वोटिंग की है, 10% लोगों ने 121 से 125 के बीच में वोटिंग की है, 12% लोगों का 126 से 130 के बीच रहा है, 19% लोगों का 131 से लेके 135 के बीच में रहा है, 11% लोगों का 136 से 140 के बीच में रहा है, 14% का 141 से लेके 145 के बीच में रहा है, 2% 146 से 150 के बीच और 14% लोगों का 150 से ऊपर। यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा आप देख सकते हैं कि 25% लोगों का कहाँ है, 115 से 120 के बीच है, ठीक है। और इसके बाद जो है सेकंड नंबर 131 से 135 के बीच है। नेक्स्ट एक और डाटा है मेरे पास जिसमें आप देख सकते हैं कि 110 से नीचे कितने परसेंट है, 22% है। 110 से 120 के बीच में 18% है, 120 से 130 के बीच में 19% है और 130 से 40 के बीच में 15% है, वहीं पे 140 से 150 के बीच में 25% है। अब यहाँ पर प्रश्न आएगा कि फिर हम क्या माने कि कितने तक जाएगी, हम इसको माने? बिल्कुल भी नहीं, मैं ये नहीं कहूँगी कि आप हाईएस्ट इतने के बीच जाएंगे। पहले देखिए एक और चीज़ मैं बात करूँगी कि कम से कम नहीं ज़्यादा, यहाँ मैं ज़्यादा क्वेश्चंस पे नहीं लूँगी, लेकिन पांच क्वेश्चन ऐसे आ जाएंगे जो आपके डाउट वाले हैं, जिन क्वेश्चन के ऊपर या तो उन प्रश्नों के उत्तर बदले जाए या उनको डिलीट किया जाए। तो पांच प्रश्न आपको ऐसे मिल जाएंगे जिस पर विवादित प्रश्न हम जिसको कह सकते हैं, ऑब्जेक्शन वाले प्रश्न कह सकते हैं। तो वैसे तो अगर जोड़ा जाए दोनों पेपर को मिला के तो आपके करीब दस प्रश्न ऐसे बन जाएंगे, लेकिन फिर भी यहाँ जो करेक्ट बात करूँ मैं तो आपको पाँच नंबर का लेके चलना है, दस प्रश्नों का ना लेके चलें, फिलहाल पांच प्रश्न ही लेकर चलें, क्योंकि हो सकता है कुछ प्रश्नों के आंसर वही रहे, कुछ के नहीं बदले। तो लगभग मान लीजिए कि पांच प्रश्न जो है आपके उसमें चांसेस हैं।
ठीक है, यहाँ मैं करेक्ट जो डाटा है वही आपको बताऊँगी कि इतने प्रश्नों पे आपको नंबर मिल सकता है, इतने प्रश्नों के उत्तर में बदलाव हो सकता है। ज़्यादा आप ये मत सोचिएगा कि दस प्रश्नों में हो जाएगा, पाँच लेके चलिए, ठीक है। अब यहाँ पर काफ़ी बच्चों के पास ये जो चीज़ आई है, कमेंट आते हैं कि हम अब कितने नंबर पे कट ऑफ जाएगा। तो देखिए, पहले की तरह, पहले तो मैंने काफ़ी ज़्यादा बताया था, वो भी कुछ कारण था, लेकिन उस पर काफ़ी विवाद भी हो गया था, आप लोगों के आए थे, लेकिन फिर भी यहाँ अब जो एक मिनिमम आ रहा है 130 से 140, ज़्यादा नहीं ले जाऊंगी, लेकिन 130 से 40 या फिर मान लीजिए 135 तो आराम से आप मान लीजिए उनके दोनों का जो कहते हैं ना माध्य, दोनों का निकाल लीजिए, दोनों के बीच का क्या हो जाएगा कि 135। तो यहाँ पे जनरल वाले जो 135 है या उससे ऊपर है वो अपने आप को सेफ समझेंगे जनरल कैटेगरी के लिए। वहीं पे ओबीसी की बात करूँ तो 130 मान ले, इससे पाँच कम मान ले, क्योंकि ओबीसी और जनरल में उतना ज़्यादा डिफरेंस भी नहीं देखने को मिलता है। वहीं पे एससी की बात करें तो 120 मान ले और एससी की बात करें तो 110 मान लेते हैं। ज़्यादा कम नहीं जा रहा है, इससे ऊपर भी जा सकता है, कोई भरोसा नहीं है। और बहुत से बच्चों के ज़्यादा भी आए हैं, ये नहीं कहूँगी कि अब सबके ही कम आने लग गए हैं आंसर की के बाद, तो ऐसा भी नहीं है। लेकिन एवरेज जो डाटा देना था मुझे कि कितने परसेंटेज अब जा सकती है, तो यहाँ पर इतने तो आराम से लोगों के आ रहे हैं, कोई शंका नहीं है इसमें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कमेंट में भी आए हैं कि कितने मार्क्स आ रहे हैं सबके। और 140 नंबर वाले भी मुझे मिले हैं, 140 प्लस वाले नंबर भी मुझे मिले हैं, जिनके मैसेज आते हैं, चाहे टेलीग्राम पे आए चाहे यहाँ पे यूट्यूब पे कोई मैसेज करे, तो नंबर जो है इससे ज़्यादा वाले भी आए हैं। तो कोई ये नहीं कह सकते कि कम ही आएंगे, ज़्यादा नंबर वाले भी हैं। क्योंकि यहाँ पर जो वोटिंग की बात करें तो यहाँ पर वोटिंग सभी लोगों ने नहीं की है, फिर भी यहाँ पर मैं एक मिनिमम जो है वही लेके चलूँगी। अब आप कहेंगे कि यहाँ पर तो वोटिंग 25% लोगों ने इतनी ही दी है, फिर आप उतने लगा रहे हो, तो ऐसा नहीं है। जो एक एवरेज डेटा मैं दूंगी तो वो वही है, क्योंकि अगर 25% यहाँ पर लोग हैं तो यहाँ पर कैटेगरी वाले लोग भी, और इस वजह से जो है यहाँ पर ये भी है। फिर दूसरा नंबर पर जो है आप देख सकते हैं कि 131 से 135 के बीच जो है ये इतना आया है, तभी मैंने आपको बोला है कि जनरल वालों का आप 135 प्लस मान सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ ज़्यादा भी नहीं बोल रही हूँ और मैं ये भी नहीं कह रही कि इससे कम भी आएंगे। 135 तो आराम से मान लीजिए, 135 प्लस मान लीजिए, वो अपने आप को सेफ समझे कितना आएगा। बाकी जो है ये एक अनुमानित ही है और बाकी जो आएगा वो आपके समक्ष आ ही जाएगा कि क्या कट ऑफ आएगा। आपकी आंसर की जारी हो चुकी है, जल्द ही आपका इस पर जो आप आंसर की पर ऑब्जेक्शन लगाएंगे उसका जैसे ही ओपन हो जाता है आप उस पर ऑब्जेक्शन भी लगा सकते हैं प्रश्नों को। इसके अलावा आंसर की, की में ये जो कट ऑफ है वो भी जारी हो जाएगा, रिजल्ट भी आप सभी के सामने होगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जैसा कहा गया था कि डेढ़ महीने के अंदर जो है ये भर्ती प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी। तो देखिए कब इस पर क्या कार्रवाई होती है, जल्दी से क्या-क्या किया जाता है। फिलहाल मैंने आपको बता दिया है कि क्या कट ऑफ रहने वाला है। चैनल से जुड़िए रहिएगा, जो भी जानकारी मुझे मिलती है। फिलहाल देखिए ऑब्जेक्शन को लेके मैं एक बार फिर कहना चाहूँगी कि ऑब्जेक्शन को लेके टेलीग्राम ग्रुप में सभी लोगों के बीच बातचीत चल रही है, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग ऑब्जेक्शन करेंगे न उतने ही ज़्यादा सभी को फ़ायदा होने वाला है। तो आप सभी ग्रुप में से जुड़िए और वहाँ जाके इन सभी चीज़ों पर डिस्कस करिए। लोग एक दूसरे को सोर्स भेज रहे हैं और ताकि आपके पास भी सोर्स हो जाए कि नहीं इस क्वेश्चन का ये आंसर था। तो काफ़ी क्वेश्चनों पे डाउट है और सभी लोग इसमें टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए ताकि एक दूसरे से संपर्क करके आप सभी उस पर ऑब्जेक्शन लगा सके जो भी प्रश्न गलत है। तो यहाँ मैं इसलिए भी ग्रुप का सजेशन दे रही हूँ ताकि आप वहाँ जुड़ेंगे और वहाँ से एक दूसरे से संपर्क करेंगे। वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डिस्कशन चल रहा है क्वेश्चन आंसर को लेके कि ये प्रश्न डाउटफुल है या ये प्रश्न डाउटफुल है, इस पे ऑब्जेक्शन लग सकता है। तो आप भी इसमें हिस्सा लें और इससे जुड़े, आपको भी पता चल जाएगा कि क्या कौन से प्रश्न गलत है और कौन से प्रश्न सही हैं, ताकि आप भी ऑब्जेक्शन लगाना चाहे तो लगा सकते हैं। चलिए ये थी जानकारी जो मैं आप सभी को देना चाहती थी, आप सभी के समक्ष रखना चाहती थी। चलिए वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कोई अन्य जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। धन्यवाद।